नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम RPSC 1st grade का आज जो जीके का पेपर हुआ है उसकी आंसर की को डिस्कस करेंगे। पहले हम जीके के क्वेश्चंस देखेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन है, विवेकानंद ने शिकागो में विश्व धर्म संसद में कब भाग लिया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 3 सितंबर 1893। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे उदारवादी नेता नहीं कहा जाता है? इसका राइट आंसर है option 4 Vipin Chandra Pal. Next question, पिछले हजारों वर्षों में भारत में तानसेन जैसा संगीतज्ञ पैदा नहीं हुआ, यह किसने कहा? इसका राइट आंसर है option 1 Abul Fazal. Next question, Pratihara के संस्थापक हरीशचंद्र की कौन सी राजधानी थी? इसका राइट आंसर है option 3 Mandore. Next question, Rajasthan के कुदरत सिंह किस हस्तशिल्प से संबंधित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 4 मीनाकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चौहान शासक के द्वारा अजमेर में जो संस्कृत पाठशाला बनवाई थी उसे तोड़कर ऐबक ने अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद बनवाई? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 3 विग्रहराज चतुर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोविंद गिरी के नेतृत्व में भील गतिविधियों का केंद्र बेड़सा गांव किस राज्य में था? इसका राइट आंसर है option 1 Dungarpur. Next question, वर्ष 1961 से 1969 की अवधि के दौरान निम्न में कौन पुरातत्ववेदा कालीबंगा के उत्खनन से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर है option 1 R C Agarwal. Next question, Matsya Sangh का राजप्रमुख किसे बनाया गया? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 2 धौलपुर के शासक को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीकानेर लोक परिषद की स्थापना 1936 में किस शहर में हुई? इसका राइट आंसर है option 2 Calcutta. Next question, Hind Swaraj के लेखक है महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन, वृहत राजस्थान 30 मार्च 1949 का मुख्यमंत्री किसे बनाया गया? इसका राइट आंसर है option 3 Hiralal Shastri. Next question, इसका राइट आंसर है सूर्यमल मिश्रण। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1857 की क्रांति के समय करौली का शासक कौन था? इसका राइट आंसर है option 2 Maharaja Madanpal. Next question, अब हिंदी के क्वेश्चन से, इनमें से किस शब्द का हिंदी समानार्थक शब्द असंगत है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1 मेमोरेंडम। किस विकल्प में परस्पर विलोम शब्द नहीं है? इसका भी ऑप्शन 1 राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस विकल्प में शब्द का सही संधि विच्छेद नहीं है? यहाँ पे ऑप्शन 1 और 4 दोनों में संधि विच्छेद गलत है, तो ये क्वेश्चन डिलीट हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शब्द में उपसर्ग का प्रयोग नहीं हुआ है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 3 हम लोग। इनमें से किस विकल्प के सभी शब्द शुद्ध है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 2।
Next question English के क्वेश्चन से फर्स्ट क्वेश्चन है new cycle routes dash and speed limits dash on selected routes. इसका राइट आंसर है option 4, have been built, have been reduced. Next question, choose the correct passive form. He gave over the whole programme to the reporter. इसका राइट आंसर है option 4, the whole programme was given over to a reporter. Next question, pick the correct direct sentence for the following indirect sentence. I asked him if he knew my name. इसका राइट आंसर हो जाएगा option 2, I said to him do you know my name. Next question, choose the correct English translation of the word संपुष्टि करना। इसका राइट आंसर है option 2। Next question, identify the correct preposition for the blank. If you want to go abroad you must be dash possession of a valid passport. इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी जलवायु राजस्थान में नहीं पाई जाती है? इसका राइट आंसर है option 2, B S K W. Next question, विश्व का सबसे बड़ा सोलर सौर ऊर्जा पार्क भड़ला कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1, जोधपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनसंख्या 2011 के अनुसार राजस्थान के किस जिले में लिंगानुपात सर्वाधिक है? इसका राइट आंसर है option 2, Pali. Next question, Rajasthan के कौन से क्षेत्रों में तारा बालू का स्तूप पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1, मोहनगढ़ क्षेत्र जैसलमेर एवं सूरतगढ़ क्षेत्र गंगानगर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोविड महामारी में लगे लॉकडाउन के दौरान रेडियो द्वारा शिक्षा उपलब्ध कराने हेतु राजस्थान सरकार के स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा कौन सी योजना लागू की गई थी? इसका आंसर है ऑप्शन 2, शिक्षावाणी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मई 2022 में रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को एक टाइगर रिजर्व में परिवर्तित कर दिया गया। यह अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 3, बूंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक विश्व धरोहर स्थल नहीं है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 4, हल्दी घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2011 की जनसंख्या के अनुसार राज्य की कुल जनसंख्या में शहरी व ग्रामीण जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन 1, 24.9% एंड seventy one, seventy five point one percent. Next question, हाल ही में प्रदान किए गए तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2022 में सर्वश्रेष्ठ राज्यों की श्रेणी में राजस्थान को कौन सा स्थान हासिल हुआ है? इसमें आंसर इसका आंसर है दूसरा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में 2019 की 20वीं पशुधन गणना के अनुसार सर्वाधिक भेड़ें पाई जाती है बाड़मेर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी राजस्थान में सबसे बड़ा नदी बेसिन क्षेत्र बनाती है? इसका राइट आंसर है ऑप्शन थ्री बनास। तो ये हमने जीके के, हिंदी, इंग्लिश के क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। बाकी के क्वेश्चंस भी आपको नेक्स्ट वीडियो में मिल जाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे YouTube channel learn with NH को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपके कितने क्वेश्चंस राइट हुए हैं। Thank you so much.